सभी भाइयों को राम राम। दोस्तों, आप मेरे पीछे जो ये एक पशुधन देख रहे हैं, शेड बिल्कुल साधारण है, लेकिन पशुपालक का जो ज्ञान है वह आप तक पहुंचाने का बिल्कुल इरादा है और कुछ न कुछ आपको सीखने को मिलेगा। इनके पास 22-23 लीटर की भैंस है और ब्रीडिंग के ऊपर काम करते हैं तो बहुत अच्छा नॉलेज रखते हैं और पशुपालन में यदि आप इसी तरह की जानकारी रखते हैं तो ही सक्सेस हो पाते हैं, क्योंकि आजकल एक बात चली हुई कि पशुपालन में कुछ बचता नहीं। लेकिन इन भाई का एक्सपीरियंस सुनेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं farming Guruji YouTube channel और मैं हूं आपका दोस्त सुरजीत सिंह।
नमस्कार गुरुजी, आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने घर पे आने के लिए।
सबसे पहले तो आप अपने पशुधन की डिटेल बताओ कि पहले कौन सी भैंस लेके आए थे, उसके बाद आपने ब्रीडिंग के ऊपर काम करके कौन सा पशुधन तैयार किया, वो बताओ एक बार प्लीज।
सबसे पहले तो गुरुजी सभी देशवासियों को मेरी तरफ से नमस्कार।
हाँ जी, हाँ जी।
ये भैंस हम लेके आए थे, ये भैंस अपने मामा के पास थी। जिस तरह हम कटिया पाल रहे हैं इस तरह मामा ने तैयार करी थी।
अच्छा जी। हम्म, हम्म, हम्म।
इसकी माँ थी उनके पास, वो भी पच्चीस छब्बीस लीटर दूध की भैंस थी।
अच्छा अच्छा। अच्छा।
और ये निकली है जी दादरी की लाइन से, खेड़ी खातीवास से।
अच्छा।
हाँ, तो उससे पहले भी हम भी आठ दस किलो दूध वाली भैंस रखा करते, लेकिन वही हर साल वही काम था कि ले आना और फिर वही ऐसे बेच देना।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
कभी भी भैंस अपने घर पे भी आई नहीं।
हम्म, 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 हम्म,
फिर जब मैं इस भैंस को लेकर आया तो ये प्रेग्नेंट थी, एक महीने बाद इसने बच्चा देना था।
हम्म। अच्छा अच्छा।
हाँ, तो आगे जिसने ए आई करवाई थी उससे मैंने पता कराया, वो उस इसकी यही हो रखी थी तीस तीन सौ पचासी नाम का एच एल डी बी का बुल था।
हम्म। अच्छा अच्छा।
हाँ, तो इसने वो कटड़ा दिया था।
हम्म।
फिर उसी टाइम ही ये भैंस जब हम लेकर आए थे तो बिल्कुल ये समझ लो आप जीरो थी।
अच्छा।
हाँ, उसके बाद इसका थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट किया, देसी वगैरह जो जितने भी अपने जड़ी बूटी है वो दे के, फिर इसने उस ब्यात में तो बनाया, तीसरे ब्यात में इसने बीस किलो दूध।
हम्म। अच्छा।
हाँ, बीस किलो दूध तुलवाया इसने एच एल डी बी में।
हम्म, हम्म।
हाँ, उसके बाद मैंने सिमन का यूज कराया, उस काफी ट्रेंडिंग में था, बिरला बुल जो पार्वती का बेटा है।
हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा अच्छा।
हाँ, वो कटड़ी कड़ी वो बिरला की है।
ये बिरला की है?
हाँ हाँ
तो 20 से ऊपर भी गई फिर ये भैंस?
हाँ, ये भैंस फिर इसने उसके बाद जब ये कटिया थी उस टाइम इस भैंस ने रिकॉर्ड करवाया बाईस किलो सात सौ सत्रह ग्राम दूध।
अच्छा अच्छा, जब ये, ये, ये दी थी इसने, ये बच्चा था इसका।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा, इसकी डिटेल क्या थी बताइए, बताना एक बार आप।
ये दो दांत है जी मुंह से। हाँ हाँ, दो दांत है मुंह से, मैं दिखा देता हूँ आपको।
अच्छा, दो दांत है।
जा
दिखा दो, आराम से, आराम से पकड़ लो, कोई दिक्कत नहीं।
लो जी, देखो बिल्कुल आराम से, दो दांत है मुंह से,
दो दांत है, ठीक है जी, ठीक है, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल स्पष्ट दिख गया, ठीक है।
बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ। और इसकी एज होगी अब ये तैतीस महीने की हो जाएगी, अब दो तारीख आएगी ना, दो जुलाई को।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो इसने बच्चा दे दिया?
हाँ जी, हाँ जी। बच्चा दे दिया इसने, इसके नीचे कोहिनूर की कटड़ी है।
ये कटड़ी इसके नीचे।
हाँ जी, हाँ जी, ये कटड़ी है, कोहिनूर की कटड़ी है।
अच्छा अच्छा, ठीक है जी, ठीक है जी।
हाँ, तो फिर इसने मेरे पास जैसे चार बच्चे दे चुकी है अब तक ये।
हम्म, हम्म।
अब ये छह महीने की तो प्रेग्नेंट होगी और आठ महीने की ब्याई होगी।
अच्छा।
वो आठ महीने का वो कटड़ा खड़ा, वो आठ महीने आ, सात तारीख को या आठ तारीख को वो हो जाएगा, नहीं सॉरी अट्ठाईस तारीख को।
हम्म, हम्म। ये ये कटड़ा।
हाँ, ये कटड़ा अट्ठाईस तारीख को आठ महीने का हो जाएगा पूरा।
तो इसकी क्या डिटेल है इसके लिए?
ये नाग का बच्चा है जी,
नाग कहाँ का है ये बुल?
ये धन्नो का बेटा है नाग, और जिसका बाप सिकंदर है, मतलब ये कटड़ा धन्नो और रानी की ब्लड लाइन से है।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
हाँ जी हाँ जी।
अच्छा अच्छा अच्छा।
और ये खड़ा है बिरला का, ये भी बिरला का बच्चा है।
ये भी बिरला का है।
हाँ हाँ हाँ
ठीक है जी, शानदार टेस्टिकल है इसके भी। तो इसकी उम्र कितनी होगी?
हाँ हाँ हाँ। ये अब इक्कीस महीने का हो जाएगा ये, दो तारीख, ये सात तारीख आएगी ना, सात जुलाई को।
हम्म हम्म। हम्म।
हाँ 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 हाँ, क्योंकि भैंस ने हर साल बच्चा दिया है अपने को,
अच्छा अच्छा। हर साल बच्चा दिया है।
हर साल बच्चा दिया है बिल्कुल।
तो हर साल बच्चा देने का आप क्या समझते हो कि ये पशु के अंदर क्वालिटी होती है कि आपने कुछ एक्स्ट्रा किया? क्योंकि
गुरुजी क्वालिटी पशु में होती है, हाँ अच्छी ब्लड लाइन का अगर पशु होगा तो हर साल बच्चा देगा।
अच्छा अच्छा। क्योंकि ये बहुत भारी समस्या आ रही है आजकल।
ये हाँ हाँ हाँ, ये चालीसवें दिन तो प्रॉपर हिट पे आ जाती है।
हम्म। अच्छा अच्छा।
जब इसकी एक हिट मिस करवा के हमेशा दूसरी हिट पे इसको मैं कंसीव करवाता हूँ।
अच्छा।
अब ये दिलबाग बुल से क्या बना है, जो खेड़ी गांव था ना, बत्तर खेड़ी गांव है, बत्तर खेड़ी पंचायत से निकला था, मंजीत भैंसवाल के पास है वो बुल।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
छह महीने की क्या बिन होगी, सातवें महीने में लग रही है, अब भी इसमें दस किलो दूध तैयार है।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म। दस किलो दूध अभी भी तैयार।
आ, इतनी गर्मी है जब भी भैंस में दस किलो दूध तैयार है जी।
और उसमें कितना दूध तैयार है अभी?
आ, उसमें अभी सोलह लीटर दूध तैयार है उसमें।
और कितने दिन हुए इसको बच्चा दिए?
छत्तीस दिन हो गए, एक महीने छह दिन, छह दिन।
एक महीना छह दिन।
हाँ ये इसकी कटड़ी है कोई नूर की।
और ये इसकी कटड़ी आप देख सकते हम्म हम्म हम्म
गुरुजी ज्यादा बड़ी बात तो बोलूंगा नहीं, मेरे को इनमें इत, इत, इतना इंटरेस्ट है, हो सकता है मैं अपने कोई काम भूल जाऊं, लेकिन इनकी एक एक डेट टाइम के तो बयाने के तो मैं दस पंद्रह मिनट इस साइड हो जाए वो तो मैं कह नहीं सकता, लेकिन मेरे को ये भी पता है कि उस डेट ने भैंस ने बच्चा दिया था और उस टाइम भैंस ने बच्चा दिया था।
हम्म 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 तैयार दे चुकी है।
चार बच्चे अब तक भैंस ने दे चुकी है। हाँ जी हाँ जी,
तो सेल के लिए आपके पास क्या है? कटड़ा है कि कटड़ी है?
दोनों कटड़े सेल कर देंगे।
हम्म।
वो बड़े वाला कटड़ा चाहे कोई पंचायत ले लो, कोई चाहे डेयरी वाला भाई ले लो, और छोटे वाला कटड़ा भी कोई भाई को दे देंगे, कोई अच्छा तैयार करेगा।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो कटड़ा देखिए, कटड़े के लिए है ना लोग डिटेल पूछते हैं कि कौन सी ब्लड लाइन से, क्योंकि ब्रीडिंग पर्पज से जो लेगा वो सारी चीजें देखेगा। तो एक बार दोबारा बताओ कि कौन सी कौन सी, क्योंकि आपने जब ऑफ कैमरा बताई तो इतना गौर से मैंने सुना नहीं था जितना आप वीडियो में जयसिंह भाई ने बनाई उसमें बता रहे थे। तो एक बार डिटेल से बताओ कि कौन सी कौन सी ब्लड लाइन मैच कराई आपने।
ये बिरला का बच्चा है, पार्वती का मान लो पोता हो गया ये।
अच्छा जी। हम्म हम्म ठीक है।
पार्वती एक ऐसी भैंस जो कई मेलों की चैंपियन रह चुकी है।
हम्म
उनतीस प्लस उसने उनतीस सात सौ दूध उसने रिकॉर्ड भी करवा रखे है, सभी भाई जानते हैं।
हम्म हम्म हम्म
उसका बेटा है बिरला, उसका कट्टा है।
अच्छा अच्छा।
हाँ, और ये इक्कीस महीने का हो जाएगा, बीस का हो चुका है ये।
हम्म हम्म हम्म
हाँ जी हाँ जी। और इसकी बहन भी हमारे पास ही खड़ी है जो बिरला की है। हाँ,
अच्छा, जो इसकी ये बहन भाई है दोनों?
दोनों बहन भाई है, मदर और फादर लाइन से।
अच्छा अच्छा।
हरियाणा में कोई ऐसे पशुपालक बहुत कम मिलते हैं जो सेम मदर फादर लाइन से दिखाते हैं, दिखाते होंगे।
हम्म हम्म
मैं किसी को कभी चैलेंज नहीं करता, क्योंकि जिन भाइयों से हम सीखे हैं, जिन्होंने हमें सिखाया, उनसे हम चैलेंज देंगे तो वो गलत बात होती है।
हम्म। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
हाँ हाँ, वो हमारे सभी आदर्श है।
हम्म हम्म।
लेकिन मैं कह रहा हूँ कि दोनों मतलब बच्चे मदर और फादर लाइन से दोनों खड़े हैं। अब इसकी बहन की भी लाइव मिल्किंग करवा देंगे, थोड़ा सा ठंडा मौसम हो जाए तो उसके बाद करवा देंगे।
हम्म। हम्म हम्म, ठीक है।
दो दांत है मुँह से वो भी।
और ये जो दूसरा है इसकी और डिटेल बताओ इस बुल।
ये नाग का है जी, इसमें दोनों लाइन आ गई, रानी की भी धन्नों की भी।
अच्छा जी। हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा अच्छा।
धन्नों का तो जैसे वो नाग कटड़ा है और रानी का वो होता है जैसे सिकंदर उसका बाप है ना नाग का।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हाँ, तो इसमें दोनों ब्लड लाइन आ गई। अब
तो कितने साल का अनुभव रहा है आपका पशुपालन का?
देखो गुरुजी, अनुभव तो मैं कुछ भी नहीं मानता हूँ, मैं तो सीख रहा हूँ। मैं ये कह सकता हूँ मैं छह साल से सीख रहा हूँ।
अच्छा हाँ बिल्कुल, वो तो आदमी ताउम्र सीखता है, ये बात तो सही है आप।
हाँ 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 हाँ, मैं तो सीख रहा हूँ, मैं अनुभव नहीं कर रहा सर।
हम्म हम्म, हम्म। तो आप युवा हो, युवा पशुपालकों के लिए क्या संदेश देना चाहते हो, वो थोड़ा सा बताओ एक बार, ये काम करने जैसा है कि नहीं है?
और तो देखो युवा पशु,
क्योंकि आजकल लोग नौकरी करना, वो भी प्राइवेट में मिले चाहे सरकारी में, सरकारी मिल जाए तो बहुत ही अच्छा।
वैसा एक कड़वा सच मैं आपको बताऊं गुरुजी, आप भी हंसोगे, युवा पशुपालक होना एक कलंक के रूप में होता है।
हाँ जी बताओ बताओ। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बड़ा कलंक है।
बहुत बड़ा कलंक इसलिए है यार, रिश्तेदार भी ये कहने लग जाते हैं क्या लेगा गोबर, अपनी अच्छी खासी जॉब कर रहा है फिर भी।
हम्म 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 हम्म
लेकिन जिस आदमी को जो इंटरेस्ट जो होता है ना, वो किसी भी चीज़ का हो जाए फिर वो मिटता नहीं है।
हम्म हम्म रुकता नहीं है। तो कलंक तो है, लेकिन आप इस काम को कर रहे हो तो आपको मज हम्म हम्म हम्म
हाँ हाँ, मेरे को ही पता है मैं क्या कर रहा हूँ, बाकी किसी को भी नहीं पता। ठीक है जी, क्योंकि आगे आगे भैंसे तो हो जाएंगी बिल्कुल खत्म, गिनी चुनी भैंसे होंगी जिनकी आम कीमत भी एक खार की कटिया की भी पाँच से छह लाख रुपए आप कीमत समझना होने वाली है, बहुत जल्द होने वाली है।
हम्म बिल्कुल होने वाली ये चीज। हम्म हम्म हम्म
जब लोगों को दूध की कीमत पता चलेगी, दूध की कीमत भी आज भी नहीं समझ रहे, क्योंकि एक दुकानदार कम से कम एक क्विंटल दूध बेचता हुआ, एक साधारण गांव की बात बता रहा हूँ मैं, थैली वाला।
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल बिल्कुल, लस्सी भी बिक रही है।
मैंने एक अखबार में न्यूज पढ़ी थी जिसमें डब्ल्यू एच ओ ने साबित किया था कि 2025 में 80% तक लोगों में कैंसर हो जाएगी भारत में, क्योंकि थैली वाला दूध पी रहे हैं।
हम्म हम्म
क्योंकि भारत की जो दूध की उत्पादन क्षमता है वो तो है 14 करोड़ लीटर पर डे की, और खपत है पैंसठ करोड़ लीटर की।
हम्म
तो आप देख लो ना कितना नकली दूध लोग पी रहे हैं।
हम्म हम्म। तो ये बुल लेने के लिए कोई भाई संपर्क करे तो अपना कॉन्टैक्ट नंबर और बताओ एक बार कि कहाँ संपर्क करे, कैसे करे और किसको आप ये बुल बेचना चाहोगे, वो भी थोड़ा सा बता दें।
बेचने का तो ऐसा है जी, चाहे कोई पंचायत इंटरेस्ट हो, चाहे कोई अपना डेयरी फार्मर हो, दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं, किसी पे कोई पाबंदी नहीं है।
हाँ जी। हम्म हम्म ठीक है, कोई दिक्कत।
लेकिन मेरा नंबर है जी सतानवे अट्ठाईस अठानवे छप्पन पचपन, nine seven two eight nine eight five six double five.
कॉन्टैक्ट नंबर और बताओ एक बार। हाँ जी। हाँ जी। हम्म हम्म छप्पन पचपन, ठीक है। हम्म हम्म ठीक है।
हाँ जी हाँ जी।
तो दोस्तों इस प्रकार आप एक साधारण सेटअप में बिल्कुल, लेकिन मेहनत बहुत ज़्यादा, क्योंकि पंखे भी आपको दिख रहे होंगे और पंखों के साथ साथ जो हमारी देसी व्यवस्था होती थी, पूले भी लगा रखे हैं और साथ में ये फोगर भी चल रहे हैं, तब जाकर ये भैंसें इतना दूध दे पाती हैं इनको इतने अच्छे से। और जो सबसे खास बात, आज हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से इनके नीचे बैठने का जो फर्श होता है उसको पक्का कर देते हैं अपनी सुविधा के हिसाब से, लेकिन पशु की ज़रूरत ये कच्चा ही होती है, तो वो भी कच्चा भी रख रखा है। इसकी बहुत सारी समस्याएं होती है, लेकिन उसको भी सहन करते हुए
समस्या तो ये है गुरुजी, ये पहाड़ी के पास में ये रेत मिलता है, ये रेत मिलता है पहाड़ी के पास में।
ये हम्म हम्म हम्म
देखो हमारे से 10-12 किलोमीटर डिस्टेंस है, इसको आप मुट्ठी में लोगे तो मुट्ठी में नहीं रुकता ये, इतना भुरभुरा रेत है, ये उडार वाला रेत बोलते हैं, वो डाल रखे हैं इनके लिए।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा अच्छा। हम्म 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 हम्म। वो डाल रखा तो दोस्त
एक ट्रॉली एक साल नचीत, बिल्कुल कुछ भी नहीं करने की जरूरत।
हम्म हम्म। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएगा, और जो भाई बहन पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। अपनी वाणी को विराम देता हूं, धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।